कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए जारकन सरकार द्वारा कई दिसा निर्देश जारी किये गए हैं जिसमें विदाले खोले जाने को लेकर दिये गए दिसा निर्देशों के अनुसार नवंबर्ग से बारवी तक की छात्र छात्राओं को ही अभिवावकों की इजाज़त से विदाले बुला कर सिच्छा दिया जा सकता है लेकिन बरका काना ओपी छेतर के अंतरगत आने वाले हेहल गौँ अस्तित पैरडाइच पब्लिक स्कूल के संचालक द्वारा सरकार के दिसानिर्देश की धजिया उडाते हुए एक से लेकर आठ तक के छोटे-छोटे मासुम बच्चों को विदाले बुला कर पढ़ाय कराय जा रही है विदाले संचालक के लापरवाही के कारण छोटे-छोटे बच्चों के बीच पोरोना फैनली की संभावना बन गई है जेपी सिच्छा विभाग के अधिकारी अन्भिग्य नजर आ रहे हैं ग्यातों के उक्त मामला पत्रातु प्रखंड सिच्छा प्रसार पदाधिकारी दो के कार्यकाल से महज दो किलोमीटर दूरी की है विदाले संचालक द्वारा लापरवाही कुछ इस्परा का है कि विदाले में उपस्तित होने वाले छातर छातराओं वासिच्छकों के बीच सोसल डिस्टेंस की धजियां उडाते हुए मास्क भी नहीं लगाया गया है इसके साथ ही छोटे-छोटे बच्चों से पुछे जाने पर उन लोगों को द्वारा बताया गया कि विदाले प्रवंदन द्वारा 20 जुलाई से ही बीना ड्रेस के ही स्कूल संचालित की जा रही है उस दिनों के लिए विदाले को बंद किया गया था जिसके बाद 7 अगस से फिर विदाले संचालित की जा रही है जिस कारिन बीना ड्रेस के ही विद्याले में पढ़ाई होती है। क्या कहते हैं सिच्छा प्रसार पदादिकारी सरकार द्वारा जारी कोरोना गाइडलाइन को अंदेखी कर स्कूल संचालन किये जाने के इस समद में पूछे जाने पर प्रखंड सिच्छ प्रसार्प दादिकारी जैनात महतो द्वारा बताया गया कि मामले की जानकारी सिच्छ विभाग के उच अधिकारियों को दी गई है जबकि समवादाता द्वारा सिच्छ विभाग के उच अधिकारियों को सौपी गई रिपोर्ट के संबन में पूछे जाने पर कुछ भी बताने से इंकार कर दिया बच्चे जो है वह आज आए ठीक है आप देखेंगे बत्चों को सिर्फ कोपी चेकाने के लिए वह भी नौब जाएंगे अपने बच्चों को लिए जाएंगे दर सौर के नाम है अपका मेरा नाम सौनु है ठीक है